नमस्कार साथियों, मेरा नाम है atuljain और StudyIQ IAS Hindi YouTube channel के भारतीय अर्थव्यवस्था के ramesh singh पुस्तक पर आधारित इस लेक्चर सीरीज में आप सभी का आज स्वागत है। आज हम आ गए हैं अपने 24वें लेक्चर पर, यानी कि कल हम अपने 25 लेक्चर पूरे करेंगे। ऐसा माना जाता है कि 25 एक बड़ा बेंचमार्क होता है, एक तरह की सिल्वर जुबली होती है, जिसको हम कल उसके विषय में बात करेंगे कि कल हमारा जो लेक्चर होगा वो हमारे 25 लेक्चर्स पूरे करेगा। और मैं आशा करता हूं कि 24, 25 जितने भी लेक्चर्स हम अभी तक किए, हमने अभी तक किए हैं, आपने सबसे पहले वो सारे लेक्चर देखे हैं। ऐसा नहीं कि आपने बीच में से कोई से दो लेक्चर रैंडमली उठाकर देख लिए और बाकी लेक्चर्स को आपने छोड़ दिया, या फिर आपने बीच में कुछ एक लेक्चर्स जो हैं श्रृंखला के उनको त्याग दिया। ऐसा आप ना करें, आप उन सभी लेक्चर्स को क्रमवार देखें, क्योंकि, क्योंकि, अ, economics जो विषय है उसकी नॉलेज जो है उसको हम एक क्रमवार तरीके से ही अप्रोच करने का प्रयास कर रहे हैं। तो हम ये कोशिश कर रहे हैं कि विषय के एकदम मूलभूत कॉन्सेप्ट से शुरू करके, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट से शुरू करके धीरे-धीरे जटिल चीजों की तरफ हम आगे बढ़ें। तो आपने देखा होगा कि अब तक अनेकों चीजें ऐसी हैं जो कई बार आई और मैंने उनको हर बार पढ़ाया, मैंने उनको छोड़ा नहीं ये बोलकर कि इसको तो मैं पहले पढ़ा चुका हूं या दो लेक्चर पहले बताया है। क्योंकि शुरुआत में क्या होता है, जब आप किसी कॉन्सेप्ट को शुरू कर रहे होते हैं या सीखने का नया-नया प्रयास कर रहे होते हैं, तो रिपीटिशन जो होता है, दोहराव जो होता है, उससे कोई चीज आपके दिमाग पे स्पष्ट तौर पे अंकित होती है। तो इसीलिए अब तक हम काफी दोहराव करते आए हैं, काफी रिपीटिशन करते आए हैं। इस चैप्टर में भी आपको काफी रिपीटिशन जैसी चीजें समझ में आएंगी, लेकिन उनका लक्ष्य बस यही है कि आप जो है एक ज्यादा स्पष्ट तरीके से इस विषय को समझने की कोशिश कर पाएं। तो आप हमारे साथ जुड़े हैं, उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। और दो चीजें हैं जो दो छोटी-छोटी चीजें होती हैं, मैं हर लेक्चर की शुरुआत में बताता हूं या अंत में या फिर दोनों बार बताता हूं। सबसे पहले इस लेक्चर की प्रेजेंटेशन जो आपको मिलेगी वो आपको मिलेगी atuljain UPSC गाइडेंस नाम के टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। इस टेलीग्राम चैनल पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। इस लेक्चर की प्रेजेंटेशन लेक्चर जिस दिन होता है उसी दिन एक आध घंटे के अंदर आपको प्राप्त हो जाती है। कई बार सुबह सुबह भी आपको ये मिल सकती है, ठीक है, लेकिन आपको पूरे दिन के अंदर कभी ना कभी प्राप्त हो जाएगी। पहली चीज है ये।
दूसरी चीज, रोज शाम को चार से पांच के बीच में मैं उस दिन के समाचार पत्रों के जो संपादकीय होते हैं, कौन से समाचार पत्रों के? द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस, इन दोनों समाचार पत्रों के, क्योंकि UPSC प्रिपरेशन के लिए यह बहुत आवश्यक है, या फिर किसी भी अन्य सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी के लिए बहुत जरूरी है कि आप जो विचारधारा, जो एक सोचने का तरीका, जो एक महत्वपूर्ण खबरों पर एक प्रकार का आपका एक विचार होना चाहिए, एक आपके पास उसको लेकर सोच होनी चाहिए, एक मत होना चाहिए, इसको विकसित करने के लिए आप इन दोनों समाचार पत्रों को पढ़ें, ये नितांत आवश्यक है। तो अक्सर छात्रों को, जो हिंदी माध्यम के छात्र होते हैं, उनको हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस दोनों को पढ़ने में तकलीफ होती है। इंडियन एक्सप्रेस फिर भी थोड़ी सी आसान अंग्रेजी में आता है, हिंदू की अंग्रेजी भी काफी मुश्किल होती है, जिसको बच्चों को समझने में बहुत दिक्कत आती है, खास तौर पर संपादकियों को, क्योंकि बाकी समाचार तो आपको हिंदी के अखबारों में भी मिल जाते हैं, लेकिन संपादकीय जो हैं वो आपको बाकी अखबारों में नहीं मिलते अच्छे किस्म के। तो इसीलिए हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस के संपादकीय जो हैं उनको मैं रोज शाम चार से पांच लाइव क्लास में पढ़ाता हूं। तो अगर आप उन क्लासेस को अटेंड कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप उन क्लासेस को अटेंड नहीं कर रहे हैं तो उनको जरूर अटेंड करें, भले ही आपकी तैयारी, आपका प्रिपरेशन जो है, आपका एग्जाम जो है वो तीन चार साल बाद भी हो, क्योंकि आपको जो परिप्रेक्ष्य है समाचारों के वो अभी से समझ में आने बहुत आवश्यक हैं। तीसरी चीज ये है कि आप, अगर आपको ये लेक्चर सीरीज अच्छा लगता है, अगर आपको लगता है कि मैं जिस तरह से आपको पढ़ाता हूं, एक्सप्लेन करता हूं, वो बात आपको समझ में आती है, तो आप अपने मित्रों को, अपने भाई बहनों को, अपने कजन्स को, अपने पड़ोसियों को, अपने सहपाठियों को इस लेक्चर सीरीज के बारे में बताएं, हमारे चैनल के बारे में बताएं, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं वो हमारे साथ जुड़ पाएं। ठीक है, चलिए ये तो हो गया शुरुआत वाला डिस्क्लेमर। अब आते हैं आज के लेक्चर पे कि आज हमें दरअसल क्या बात करनी है। तो हम बात कर रहे हैं भारत में नियोजन की। जैसा कि मैंने आपको बताया कि भारत का जो आर्थिक इतिहास है दरअसल नियोजन का ही इतिहास है। जैसे आप इतिहास पढ़ रहे होंगे तो इतिहास विषय में आप देखते हैं कि हम इतिहास को अनेकों परिप्रेक्ष्यों से देखते हैं। हम दरअसल जो हम इतिहास पढ़ते हैं वो इतिहास क्या है? वो इतिहास दरअसल भारत का राजनीतिक इतिहास है या नहीं है? कि भाई कभी मुगल आए, फिर कोई और वंश आया, फिर अंग्रेज आ गए, अंग्रेजों के बाद भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन हुआ, ये सारा का सारा राजनीतिक इतिहास है कि नहीं है? ये सारा राजनीतिक इतिहास है। कभी कभी उसमें एक आध चैप्टर अगर आप स्पेक्ट्रम किताब पढ़ते हैं या बिपिन चंद्रा पढ़ते हैं तो आप देखेंगे उसमें कुछ कुछ चैप्टर आते हैं कि अच्छा इनके यहाँ पे प्रेस कैसे काम करती थी, सिविल सेवाएं कैसी थी। अगर आप प्राचीन इतिहास पढ़ रहे हैं तो कला साहित्य कैसा था, आरिफ शर्मा वगैरह अगर आप पढ़ रहे हैं तो आप पाएंगे कि उसमें भाई कला साहित्य किस तरह का था वगैरह वगैरह। लेकिन मुख्यतः इतिहास जो होता है वो राजनैतिक होता है।
अगर मैं बात करूं कि किसी देश और समाज का आर्थिक इतिहास कैसा रहा है, तो स्वतंत्रता के उपरांत भारत का आर्थिक इतिहास दरअसल नियोजन के जरिए ही देखा जा सकता है कि आप नियोजन के जरिए भारत ने किस-किस तरह से योजनाएं बनाई, वो योजना किस-किस प्रकार से लागू हुई, उसी के माध्यम से आप भारत के आर्थिक इतिहास की समझ को विकसित कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये यात्रा है एक जिस पर हमको साथ में जाना है, पर उस यात्रा को शुरू करने के पहले कल का प्रश्न, भारत में नियोजन की नींव 1950 के दशक तक बहुत मजबूत हो गई थी। अब देखिए, नियोजन की नींव मजबूत हो गई थी, इसके अनेकों अर्थ हो सकते हैं। इसका पहला अर्थ यह है, नींव मजबूत होने का मतलब इसकी आवश्यकता सिद्ध हो गई थी कि यह बात सबको एकदम तय थी कि नियोजन तो अनिवार्य है ही है। क्या यह बात 1950 के दशक तक आते आते सिद्ध हो गई थी? हम इस बात को कैसे सिद्ध कर सकते हैं कि भले ही वो पूंजीपति हो, बॉम्बे प्लान याद है ना, भले ही वो पूंजीपति हो, भले ही वो मार्क्सवादी हो, याद है A N Roy, M N Roy, माफ कीजिएगा ए एन रॉय नहीं, भले ही वो मार्क्सवादी हो, भले ही वो गांधीवादी हो, भले ही वो इंजीनियर्स हो या फिर प्रोफेशनल्स हो, बेसिकली विश्वेश्वरैया प्लान की बात कर रहा हूं मैं, या फिर भले ही वो भारत की सबसे बड़ी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हो, सबने ये कहा कि हमको नियोजन करना ही पड़ेगा। तो समाज के सभी वर्ग, समाज के जितने भी, इसके अलावा और कोई राजनीतिक वर्ग बचा क्या? कोई भी राजनीतिक वर्ग नहीं बचा। तो सभी राजनीतिक वर्ग, वर्ग जो हैं इस बात पर तो कम से कम सहमत हो गए थे कि देश का आर्थिक विकास यदि संभव है तो वो नियोजन के माध्यम से ही संभव है। ठीक है, अब नियोजन के लिए सबकी, सबके विचार थोड़े-थोड़े अलग थे, वो ठीक है, लेकिन नियोजन जो है वो अनिवार्य है, वो आवश्यक है, इस बात पे सभी सहमत थे। तो पहली तो नींव की मजबूती ये हो गई कि भाई ये तो हमको करना ही करना है। अब इसके अलावा नींव की मजबूती का एक तात्पर्य यह होता है कि कम से कम कुछ मुद्दों पर तो आम सहमति जैसी थी, सारी बातों पर ना सही, लेकिन ऐसा भी नहीं था कि सारे, कि बिल्कुल ही सारे नियोजन के प्लान एकदम ही अलग थे। कुछ मुद्दों पर भी सहमति थी या नहीं थी? बिल्कुल थी। एक गांधीवादी कार्यक्रम को छोड़ दीजिए तो बाकी सभी कार्यक्रम ये कह रहे थे कि हमें केंद्रीय नियोजन की आवश्यकता है। सभी कार्यक्रम ये कह रहे थे कि हमको भारी उद्योग लगाने हैं, हमको उपभोक्ता उद्योग जो है उन पर उतना ध्यान अभी नहीं देना है। सभी कार्यक्रम ये कह रहे थे कि हमको सामाजिक विकास साथ में करना है, समाज कल्याण के जो हमारे उद्देश्य हैं उनको हमें पीछे नहीं छोड़ना है। सभी कृषि पर ध्यान देने की बात कर रहे थे। तो इस प्रकार के जो मूलभूत जो इश्यूज थे, जो मूलभूत सबके कारक थे, वो एक जैसे थे या नहीं थे? तो भारत में न सिर्फ सभी लोग नियोजन के पक्ष में थे, बल्कि वो नियोजन कैसा हो इसको लेकर भी कई सारे मुद्दे ऐसे थे जिस पर आम सहमति बन गई थी। सोचिए, जबकि नियोजन तो अभी शुरू भी नहीं हुआ था, क्योंकि नियोजन कब से शुरू होगा? 50 के दशक के बाद से शुरू होगा। तो किसी चीज के शुरू होने के पहले ही अगर सभी लोग सहमत हों कि ये चाहिए और कई सारे बड़े-बड़े मुद्दों पर सब लोग सहमत हो कि हाँ यार ये तो ऐसे ही चाहिए, तो नींव मजबूत हो गई या नहीं हो गई? बस यही इसका जवाब है। मुश्किल है क्या? बिल्कुल भी। देखिए, मैं वही बोलता हूं कि अब ये आपको आसान लग रहा है, लेकिन सोचिए अगर आपने ये चैप्टर मेरे साथ नहीं पढ़ा होता और ये प्रश्न आपको दिया जाता कि 1950 के दशक तक भारत में नियोजन की नींव मजबूत हो गई थी, तो आप इसको लेके एकदम क्लूलेस, एकदम खोया हुआ महसूस करते या नहीं करते? देखिए, एक सिर्फ एक दो घंटे के लेक्चर से हम यहां तक आ गए हैं कि इस मेंस के स्तर के प्रश्न को हम अब सरलता से इसके बारे में लिख सकते हैं, बस। और यहां पर भी मैं बार-बार कहता हूं कि किसी भी प्रश्न को ठंडे दिमाग से सोचिए। नींव मजबूत होना के क्या-क्या कारक हो सकते हैं। एक तो सभी मानते हैं कि होना चाहिए, उसको लेके कोई ज्यादा आंतरिक विवाद नहीं है। और दूसरा भाई, कुछ मुद्दे तो कम से कम, सारे मुद्दों पे आम सहमति दुनिया में कभी नहीं बनती, देश में कभी भी नहीं बन सकती किसी भी चीज पर, लेकिन कुछ मुद्दे और वो प्रमुख मुद्दे ऐसे हैं जिनको लेकर लगभग आम सहमति थी। अधिकांश नियोजन के जो, जो प्लान आए थे, जो ड्राफ्ट आए थे, वो इस बात को लेकर सहमत थे। अगर हम ये बात सिद्ध कर सकते हैं तो हम कह सकते हैं कि नींव काफी मजबूत हो चुकी थी। ठीक है, चलिए प्रयास कीजिएगा लिखने का। आप लोग लिखने का प्रयास करते हैं तो, अ, कुछ लोगों ने जो मैंने पिछले उत्तर लिखे हैं, मैंने कमेंट उनको दिए हैं। अ, क-, कई लोगों ने बहुत अच्छे प्रयास भी किए हैं जिनमें कमी मैं एज इट इज नहीं निकाल सकता, क्योंकि पूरी आंसर, आंसर राइटिंग में आपको अभी और कम से कम 15 दिन करने को नहीं बोलूंगा। उसके बाद आप पूरे आंसर लिखना शुरू करें। तब तक आप केवल ज्ञानार्जन करें और केवल बिंदु लिखें, बस आप केवल पॉइंट्स लिखें, यही मेरी आपसे अपेक्षा है। चलिए आज की बात शुरू करते हैं। तो आज जो हम बात करेंगे, हम ये जानेंगे कि भाई किसी भी देश में और खास तौर पर भारत में जब आपने योजना का कार्य शुरू कर दिया तो योजना के प्रमुख उद्देश्य क्या थे। ठीक है, अब आप लोग कहेंगे कि यार ये तो हम अनुमान लगा सकते हैं ना। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप कि यार अब तक हमने इतना डिस्कशन कर लिया है योजना के आजादी के पहले के जितने भी प्रारूप थे उन पर, कि योजना के प्रमुख उद्देश्य क्या थे, ये सब आप अनुमान लगा सकते हैं। लेकिन ये एक महत्वपूर्ण बिंदु है, तो इसको एक औपचारिक तौर पे पढ़ना थोड़ा आवश्यक है, इस पर औपचारिक तौर पे चर्चा करनी थोड़ी सी आवश्यक है। पुस्तक में भी दिया हुआ है ये, अनेकों अन्य पुस्तकों में भी इसको अलग तरह से दिया हुआ है, मतलब इसको एक सेगमेंट बना के, सेक्शन बना के तकरीबन सारी पुस्तकों में दिया हुआ है। हालांकि बात वही है जो अब तक हम करते आ रहे हैं, उससे बहुत अलग नहीं है, लेकिन सारी पुस्तकों में दिया है तो मुझे लगा मैं एक क्लास बचाने के लिए इसको ना पढ़ाऊं वो उचित नहीं होगा, इसको पढ़ा देते हैं। देखिए, जब देश आजाद हुआ तो पहली बात हम हम मैंने आपसे एक, एक आपको ये प्रश्न दिया था, याद कीजिएगा। देखिए, आपको जो मैं पहले के प्रश्न देता हूं वो आगे कहीं ना कहीं कनेक्ट होते हैं, इसीलिए जो मैं प्रश्न देता हूं उनको सीरियसली ट्राई किया कीजिए। वो ऐसा नहीं होता कि मैं चैप्टर बनाते बनाते चलो आज ये दे देता हूं, कुछ तो देना ही है तो ये दे देता हूं। मैं पूरा चैप्टर पढ़ता हूं पहले, और पूरा चैप्टर पढ़ने के बाद मैं कनेक्शन निकालता हूं कि अच्छा इस प्रश्न का आगे यूज हो पाएगा। तो बच्चे अगर इस पर अभी से सोचेंगे तो तीन लेक्चर बाद काम आएगा। आपको कुछ क्लास पहले मैंने क्या होमवर्क दिया था कि आजादी के समय जनता की सरकार से क्या अपेक्षाएं होंगी, उसकी एक सूची बनाइए। बनाने को कहा था कि नहीं कहा था? कुछ लोगों ने बना के लिखी भी थी, ज्यादातर लोगों ने नहीं लिखी थी। ठीक है, अब देखिए वो अपेक्षाएं क्या थी, वो दरअसल जनता की आकांक्षाएं थी या नहीं थी कि एक देश जो अभी अभी आजाद हुआ है उस देश में जनता की सरकार से बहुत सारी आकांक्षाएं होंगी, और वो आकांक्षाएं क्या होंगी, थोड़ी सी जल्दबाजी में भी होंगी, बेसब्र भी होंगी। जनता बड़े वर्षों, बड़े सदियों से गुलामी में है और वो चाहती है कि अब हमारी इच्छाएं, हमारी मनोकामनाएं पूरी की जाएं। तो ये जो है, ये एक प्रकार की बढ़ती आकांक्षाओं की क्रांति है कि नहीं है कि लोग चाहेंगे हमें और चाहिए, ज्यादा चाहिए, बेहतर जीवन चाहिए। लोग ऐसा चाहेंगे या नहीं चाहेंगे? तो इस क्रांति को, ये जो बढ़ती हुई आकांक्षा है, इनको रचनात्मक विकास की दिशा में मोड़ना है कि इससे क्या हो सकता है, अशांति भी फैल सकती है। अगर लोगों को ऐसा प्रतीत होना शुरू हो गया कि भाई हमारी जो आकांक्षाएं हैं वो वर्तमान जो व्यवस्था है वो पूरी नहीं कर पा रही है, तो क्या होगा? अशांति होगी, अराजकता होगी, दंगे होंगे, एक गृह युद्ध होगा, ये सारी चीजें हो सकती हैं। वहीं दूसरी ओर अगर आप ठीक प्रकार का नियोजन करो और जनता को भागीदार बना लो कि यार आपकी जो भी इच्छाएं हैं, आपकी जो भी आकांक्षाएं हैं, उनको पूरी करने में आपको भी रचनात्मक भूमिका अदा करनी ही है, तो आपके लिए यह बेहतर तरीका है कि नहीं है? जनता इसमें भागीदार बन गई है, लोग भी एक रोल प्ले कर रहे हैं इस पूरी प्रक्रिया में। तो एक तो बड़ी चीज ये थी कि आपके देश में क्योंकि बहुत वक्त तक दासता रही थी, गुलामी रही थी, तो आकांक्षाओं का एक बहुत बड़ा रोल था। उन आकांक्षाओं को आपको सही तरह से रचनात्मक तौर पे प्रयोग में लाना था, यह एक प्रमुख उद्देश्य था। विज्ञान, यहां पे केवल विज्ञान नहीं, विज्ञान और प्रौद्योगिकी होना चाहिए। विज्ञान और प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके आपको जीवन स्तर में प्रगति करनी थी। इसमें तो कुछ आपको समझाने की आवश्यकता नहीं है कि आपको साइंस यूज करना था, आपको टेक्नोलॉजी यूज करनी थी, और लोगों की लाइफ जैसी है, लोगों का जीवन जिस प्रकार का है, आपको उससे बेहतर जीवन लोगों को प्रदान करना था। इसमें तो मैं क्या ही समझाऊं, एकदम आसान है ना ये। सुलभ सामाजिक न्याय, सामाजिक समस्याएं भारत में बहुत ज्यादा थी, ये हमको पता है। हमारे देश में गरीबी थी, भुखमरी थी, ये आर्थिक समस्याएं भी हैं और सामाजिक भी हैं। हमारे देश में असमानता थी, हमारे देश में छुआछूत थी, हमारे देश में लैंगिक भेदभाव था, हमारे देश में भाषाई भेदभाव था, तो अनेकों प्रकार के सामाजिक विद्वेष भी हमारे देश में थे। तो सबको सामाजिक न्याय भी प्रदान हो, यह भी योजना का उद्देश्य होता है। हालांकि हम आगे पढ़ेंगे कि सामान्यतः भारत में सामाजिक न्याय जो है उसको हमने आर्थिक योजनाओं से प्राप्त करने का प्रयास नहीं किया है। भारत में हमने आर्थिक न्याय जो है वो करने का प्रयास किया है योजनाओं के माध्यम से। सामाजिक न्याय को हमने राजनीतिक प्रक्रिया के ऊपर छोड़ दिया है। मैं आपको एग्जाम्पल आगे दूंगा, आगे इस पर एक स्लाइड और है तो उस पर आपको बताऊंगा, ठीक है। और कुल मिला के अगर आप इन सारी चीजों को जोड़ दें तो भारत क्या बन जाता है? भारत एक कल्याणकारी राज्य बन जाता है। कल्याणकारी राज्य क्या होता है? वेलफेयर स्टेट, यानी कि भारत एक ऐसा राज्य बन जाता है जिसकी प्राथमिकता जो है वो किसी भी प्रकार से ना तो उद्योग धंधों का विकास है, ना ही अधिक लाभ कमाना है, ना कुछ और है, बल्कि उसका जो प्राथमिक उद्देश्य है वो ये है कि अपने नागरिकों के कल्याण की वो पूरी जिम्मेदारी लेता है, ठीक है। तो वो होता है कल्याणकारी राज्य, जहां पर राज्य जो है खुद सक्रिय रूप से भागीदारी करता है उस प्रक्रिया में, जिससे कि नागरिकों का कल्याण होता है, नागरिकों का जीवन बेहतर होता है, ठीक है। तो ये हो गई बहुत ही स्पष्ट तौर पे योजना के प्राथमिक तौर पर जो प्रमुख उद्देश्य हैं वो हम यहां से चिन्हित कर सकते हैं। अब इसके लिए संवैधानिक प्रावधान जो है वो अनेकों प्रकार के हैं। जैसे हमको पता है कि आर्थिक और सामाजिक नियोजन जो है वो एक समवर्ती विषय है। अब समवर्ती विषय क्या है यार, पॉलिटी पढ़ी है कि नहीं पढ़ी आप लोगों ने, मेरे को पता नहीं। अगर या फिर आप जो पॉलिटी के हमारे यहाँ लेक्चर चल रहे हैं लक्ष्मीकांत के StudyIQ IAS Hindi channel में, अब मेरे को पता नहीं वो यहाँ तक सातवीं अनुसूची तक पहुंचे हैं कि नहीं पहुंचे हैं, संघीय ढांचे तक पहुंचे हैं कि नहीं, मेरे ख्याल से नहीं पहुंचे होंगे अभी। तो मैं आपको एकदम संक्षेप में बता देता हूं कि भारत में जैसा कि हमको पता है कि सरकारें दो तरह की हैं, एक केंद्र सरकार है और एक राज्य सरकार है। ये तो आपको पता है ना, भारत में दो तरह की सरकारें हैं, एक केंद्र है और एक राज्य है। तो भारत में बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि राज्य सरकार केंद्र के अधीन है, ऐसा कोई स्ट्रक्चर नहीं है। यानी कि ऐसा नहीं है कि, के, कि राज्य सरकारें केंद्र ने बस ऐसे ही बना दी हैं कि लो भाई ये कुछ चीजें हैं इन पे तुम काम कर लो, बाकी पर हम काम कर लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। केंद्र और राज्य किस किस विषय पर काम करेंगे ये विषय संविधान में बहुत ही स्पष्ट तौर पर परिभाषित हैं। तो संविधान की सातवीं अनुसूची है जो।
इन सारे विषयों को परिभाषित करती है। उसमें एक सूची है केंद्र सूची, कि भाई जिसमें ऐसे विषय दिए गए हैं जिस जिन पर केंद्र कानून बनाएगा और केंद्र के बनाए कानून सारे देश के लिए मान्य होंगे। एक दूसरी सूची है जो है राज्य सूची, वो ऐसे विषय हैं जिन पर राज्य कानून बनाएगा और राज्य के बनाए हुए कानून पूरे देश में मान्य होंगे। जैसे केंद्र की अनुसूची है रक्षा, कि देश की सीमाओं की रक्षा। मान लीजिए उत्तर प्रदेश का एक बॉर्डर नेपाल से मिलता है, तो वहां पर उस बॉर्डर की सुरक्षा के लिए नीतियां बनाना केंद्र का काम है। अगर अगर मान लीजिए राजस्थान का एक बॉर्डर पाकिस्तान से मिलता है, तो वहां पर उस पाकिस्तान के की सेना से हमारी सेना, हमारे हमारी सीमा की रक्षा की जो जिम्मेदारी है वो केंद्र की है, राजस्थान सरकार का उसमें कोई योगदान नहीं होना चाहिए। ये केंद्र सूची है। ऐसे ही राज्य सूची में सबसे बड़ा विषय क्या है? कानून व्यवस्था। तो पुलिस जो होती है, आप में से कई लोग जब आईपीएस बनेंगे, आईपीएस एक केंद्रीय सेवा है, लेकिन मान लीजिए आपको आंध्र प्रदेश कैडर मिलता है, तो फिर आप आंध्र प्रदेश पुलिस के अफसर बनेंगे। आपके कंधे पर आईपीएस लिखा होगा, लेकिन आपके मातहत जितने भी लोग हैं उन सबको आंध्र प्रदेश पुलिस उनके उनके कंधे पर यहां पर लिखा होगा। तो आईपीएस एक थोड़ा सा अलग होता है, लेकिन तब भी आप पूरी तरह से राज्य सरकार के साथ काम करोगे, क्योंकि कानून व्यवस्था जो होती है वो राज्य की जिम्मेदारी है। ठीक है, अब ये तो हो गई ये ये केंद्र सूची और राज्य सूची। ये समवर्ती सूची क्या होती है भाई? एक तीसरी सूची भी यहां पर दी गई है जिसको हम कहते हैं समवर्ती सूची। उसमें कुछ ऐसे विषय हैं जिन पे केंद्र और राज्य दोनों ही कानून बना सकते हैं। कुछ ऐसे विषय हैं जैसे जिनके लिए महत्ता, अब ये आपको पॉलिटी में ज्यादा डिटेल में पढ़ाया जाएगा, वो मैं यहां पढ़ाने लग जाऊंगा तो पॉलिटी का लेक्चर बन जाएगा ये, कि समवर्ती सूची कुछ ऐसे महत्वपूर्ण क्षेत्र थे जिनपे कभी-कभी केंद्र के कानून की जरूरत पड़ती है, कभी-कभी राज्य का कानून भी काफी होता है। तो इनको एक समवर्ती सूची में डाला गया है कि दोनों ही कानून इस पर बना सकते हैं। तो ये जो विषय है आर्थिक और सामाजिक नियोजन, ये विषय एक समवर्ती विषय है, यानी कि संविधान ने भी यह स्पष्ट किया है कि आर्थिक और सामाजिक नियोजन एक ऐसा विषय है जिस पर केंद्र और राज्य दोनों ही अपने लिए कानून, अपने लिए व्यवस्था बना सकते हैं। ठीक है, तो समवर्ती विषय में डाला गया है, यानी कि आप क्या एक्सपेक्ट करते हो, आप क्या अपेक्षा करते हो कि केंद्र और राज्य दोनों परस्पर सहयोग के साथ इसको लेकर व्यवस्थाएं बनाएंगे, इसको लेकर कानून या फिर नियमों का निर्माण करेंगे। ये आप यहां पर एक्सपेक्ट करते हो, उम्मीद करते हो। अनेकों संवैधानिक धाराओं में केंद्र राज्य संबंधों में सहयोग अपेक्षित है। बहुत सारी संवैधानिक धाराएं हैं, ये इनमें से बहुत सारी आपको पॉलिटी में पढ़ाई जाएंगी। इन सारे अनुच्छेदों में क्या लिखा है ये मैं बताऊंगा नहीं बहुत विस्तार में, मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि फिर आप ये सब पॉलिटी में पढ़ोगे। तो आप जब पॉलिटी में केंद्र राज्य संबंध पढ़ोगे तो आप देखोगे कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो नियोजन से संबंधित हैं।
कि यानी कि जहां पर आप अपनी आर्थिक नीतियां, सामाजिक नीतियां बनाते हो, वहां पर ऐसी अपेक्षा की जाती है कि केंद्र और राज्य साथ में एक दूसरे के साथ परस्पर सहयोग करेंगे, ना कि एक दूसरे का विरोध और टकराव की राह पर जाएंगे। ठीक है, और मौलिक सिद्धांतों का स्वरूप रेखांकित किया गया है जिनके आधार पर कल्याणकारी राज्य बनना चाहिए। ये कहां पर रेखांकित किया गया है? ऐसे मौलिक सिद्धांत बनाए गए हैं, ऐसे मौलिक सिद्धांत संविधान में स्पष्ट किए गए हैं जिनके आधार पर हम एक कल्याणकारी राज्य की कल्पना करते हैं। कहां कहां पर वो रेखांकित हैं? सबसे पहले संविधान की प्रस्तावना में। संविधान की प्रस्तावना को आप लोगों ने अगर नहीं पढ़ा है तो कृपया पढ़िए। पॉलिटी में मेरे ख्याल से एकदम शुरुआती लेक्चर्स में रहा होगा वो, आपको पता होना चाहिए कि प्रस्तावना क्या कहती है। प्रस्तावना एक ऐसी चीज है जिसके एलिमेंट, जिसके तत्व जो हैं वो आपको याद भी होने चाहिए कि किस तरह से हम बंधुत्व की बात करते हैं, समानता की बात करते हैं, अधिकारों की बात करते हैं, जो कि अवसर की बात करते हैं जो सबको बराबर मिलेंगे। ठीक है, इसके अलावा हमारे राज्य के जो नीति निदेशक तत्व हैं, जहां पर हम इस बात को सरकार की ड्यूटी बनाते हैं, सरकार का कर्तव्य बनाते हैं कि वो नागरिकों के विकास के लिए काम करे, और नीति निदेशक तत्व भी जो हैं उनको आप एक बार पढ़ लीजिए। दस पंद्रह ही आर्टिकल्स हैं, मेरे ख्याल से छत्तीस से लेके इक्यावन तक हैं। तो आप अगर नीति निदेशक तत्वों को एक बार पढ़ लेंगे, बस आप, अगर आपके पास बेयर एक्ट है, मेरे ख्याल से जो पॉलिटी के लेक्चर्स आप लोग सुनते हैं उनमें आपको कहा गया है कि आप बेयर एक्ट ले लीजिए। एक पीएम बख्शी वगैरह का आता है, बहुत ही पतली सी किताब होती है और बहुत पतला पतला उसमें प्रिंट होता है, ज्यादा महंगी भी नहीं आती, सौ दो सौ रुपए की मेरे ख्याल से आती थी पहले, अब हो सकता है सौ पचास रुपए और महंगी हो गई हो। लेकिन ये बेयर एक्ट आप खरीद लीजिए और इस बेयर एक्ट में आप बस आर्टिकल के शीर्षक पढ़ लीजिए, उसके अंदर क्या है पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस टाइटल पढ़ लीजिए क्या है इन दस पंद्रह आर्टिकल्स का, आपको समझ में आ जाएगा कि संविधान किस तरह से राज्य से अपेक्षा करता है कि वो नागरिकों के विकास में बहुत महती योगदान करेगा। तो संविधान में भी ऐसी व्यवस्था बनाई गई है कि नियोजन के जरिए हम देश को एक कल्याणकारी देश बनाने की दिशा में लेके जाएं और इस प्रक्रिया में केंद्र और राज्य दोनों सरकारें दोनों स्तर पर आपसी परस्पर सहयोग हो। ठीक है, यह स्पष्ट हुआ। अब आगे चलते हैं। योजना के प्रमुख उद्देश्य जो हैं उनमें क्या था देखिए, नियोजन के सामाजिक आर्थिक उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए 1950 में योजना आयोग का गठन किया गया। अब हम आते हैं फॉर्मल बातों पर कि भाई अब तक हमने क्या जाना कि नियोजन क्या है, नियोजन क्यों चाहिए, कैसे चाहिए, उसकी प्रक्रिया क्या है, आदि आदि, ये सारी चीजें हमने जानने की कोशिश की। अब हम ये कह रहे हैं कि भाई 1950 में योजना आयोग का गठन किया गया, जिसने कि दरअसल नियोजन को एक औपचारिक रूप दिया। भारत में जो नियोजन की प्रक्रिया थी उसके पहले क्या थी, सारी अनुशंसाएं थी कि आप ऐसे करो, ऐसे करो, नहीं ऐसे मत करो, ऐसे करो।
योजना आयोग ने उनको एक औपचारिक रूप प्रदान किया। तो जो प्रथम पंचवर्षीय योजना आई उसने प्रमुख उद्देश्यों के रूप में, देखिए ये जो चीजें मैंने यहां लिखी हैं ये सीधे सीधे प्रथम पंचवर्षीय योजना का जो ड्राफ्ट है उसमें से उठाया है, उसकी भाषा को मैंने थोड़ा परिवर्तित किया है ताकि आपको समझ में आए। ऐसा नहीं कि मैं सीधे सीधे वही भाषा लिख दूंगा जो आपको समझ में ही ना आए, लेकिन उसको सरल भाषा में मैंने लिखा है। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना ये कहती है आर्थिक व सामाजिक परिवर्तन की आवश्यकता है। वो क्यों है? क्योंकि हमारे यहां निर्धनता है, आय, धन और अवसर की असमानता है। ठीक है, एक चीज तो यह है कि भाई हमारे यहां गरीबी है, बहुत ही बेसिक बात है ना भाई। एक तो आपके यहां गरीब लोग हैं, गरीबी हैं, तो आपको आर्थिक और सामाजिक परिवर्तन चाहिए ही चाहिए, क्योंकि आपके यहां गरीब लोग रहते हैं और आप उन्हें गरीब नहीं रहने देना चाहते। आप चाहते हो कि उन लोगों के पास पैसे आ जाएं, ठीक है, ये आप चाहते हो। तो इसीलिए आपके लिए एक तो ये पहली प्राथमिकता हो गई कि आपको ये सामाजिक परिवर्तन और आर्थिक परिवर्तन करना पड़ेगा। इसके अलावा आय, धन और अवसर की असमानता आपके पास है, ये स्पष्ट है, इसमें कुछ ज्यादा समझाने वाली बात नहीं है। इसके लिए भी आपको परिवर्तन की आवश्यकता है। अब निर्धनता जो है बहुत बड़ी समस्या है, उसका उपाय क्या है? अक्सर उसका उपाय लोग कहते हैं कि नहीं, आप धन का वितरण ठीक कर दो, और दूसरा लोग ये कहते हैं कि ज्यादा पैसे कमा लो तो धन का तो अपने आप प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये दो बहुत बड़े बड़े स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, ये छोटी छोटी बातें नहीं है। देखिए, अर्थव्यवस्था का एक स्कूल ये कहता है कि आप ज्यादा पैसे कमाना देश के लिए निर्धनता का सॉल्यूशन नहीं है, जबकि जो संसाधन अभी हैं उन्हीं को आपको ठीक प्रकार से वितरित करना होगा तो निर्धनता की समस्या सॉल्व होगी। ठीक है, जैसे अमर्त्य सेन जैसे स्कॉलर्स हैं वो अक्सर ये बात करते हैं। दूसरी ओर जगदीश भगवती जैसे स्कॉलर्स हैं वो क्या कहते हैं कि भाई ऐसा नहीं है, आप पहले बहुत सारा पैसा कमा लो, आप पहले देश को अमीर बना लो, उसके बाद क्या होगा, अगर संसाधनों का जो बंटवारा है वो खराब तरीके से भी हो रहा होगा तो भी सबसे नीचे वाले व्यक्ति तक कुछ ना कुछ लाभ जरूर पहुंचेगा, जिसको हम कहते हैं ट्रिकल डाउन। पहले ही पढ़ाया आपको मैंने कि कुछ ना कुछ लाभ जो है आपका ट्रिकल डाउन होगा ही। आपकी एक टेबल है, इसका उदाहरण वो केक से दिया जाता है कि आप अगर केक का साइज बहुत बड़ा कर लोगे तो फिर नेचुरली सबके लिए कुछ ना कुछ केक बच ही जाएगा। एक छोटे से केक में आप चाहते हो कि सब खा लें, ये शायद बहुत सही बात नहीं है। वहीं दूसरी ओर एक विचार ये कहता है कि नहीं नहीं, वितरण ही सब कुछ है, केक कितना भी छोटा क्यों ना हो उसका वितरण आपको ठीक तरीके से करना पड़ेगा। ठीक है, तो पहली पंचवर्षीय योजना क्या कहती है कि दोनों चीजें चाहिए। पहली पंचवर्षीय योजना कहती है धन का वितरण और उत्पादन, उत्पादन में वृद्धि, हमको ये दोनों चीजें करनी पड़ेंगी क्योंकि हमारे पास इतनी ज्यादा निर्धनता है, हमारे पास अभी संसाधन इतने कम हैं कि अगर हम केवल वितरण पे ध्यान देना शुरू कर देंगे तो यार अभी तो इतने ज्यादा कम है कि उसका वितरण ही क्या करें। पहले तो कुछ ना कुछ तो बढ़ाना ही पड़ेगा, लेकिन बढ़ाने के साथ साथ हमको ये इंश्योर करना पड़ेगा, ये तय करना पड़ेगा कि सबसे नीचे वाले व्यक्ति को, सबसे छोटे व्यक्ति को भी उसका कुछ ना कुछ लाभ जरूर मिल रहा है। ठीक है, तो ये दोनों चीजें हमको करनी पड़ेगी। और ये जो प्रथम पंचवर्षीय योजना में उल्लेख किया गया, इन्हीं योजना, इन्हीं लक्ष्यों का उल्लेख आपको अनेकों पंचवर्षीय योजनाओं में बार-बार मिलेगा। ऐसा नहीं है कि पंचवर्षीय योजनाएं बदली, समय बदला तो ये हमारे लक्ष्य बदलते गए। अनेकों पंचवर्षीय योजनाओं में आपको यही सेम जो लक्ष्य हैं, छठी पंचवर्षीय योजना में, सातवीं में, चौथी में, आपको लगभग यही उद्देश्यों की चर्चा बार-बार मिलेगी। क्योंकि देखिए ना, ये उद्देश्य क्या है कि भाई हमको गरीबी हटानी है, हमको असमानता खत्म करनी है, ये उद्देश्य तो ठीक ही है ना यार, इसमें ऐसा क्या है कि जो हमने अब तक उद्देश्य पढ़े हैं तो वो उद्देश्य तो सही ही है ना, हम प्रौद्योगिकी से लोगों का जीवन स्तर सुधारेंगे, गरीबी खत्म करेंगे वगैरह वगैरह। ये उद्देश्य में तो ऐसा कुछ है नहीं। ये, ये उद्देश्य तो मतलब अगर मैं आपसे भी कहूं कि आज बैठ के आप उद्देश्य लिखो, आप भी यही लिखोगे, तो ये उद्देश्य तो सेम रहेंगे ही रहेंगे, इनमें कोई बदलाव नहीं होता है। ठीक है, अब देखिए इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये उद्देश्य हमारे, जो हमारे देश की सामान्य जो आर्थिक प्रणाली चली आ रही थी, आर्थिक नियोजन चला आ रहा था, उन पर तो फिट बैठते थे। अक्सर एक सवाल ये आता है, हालांकि मैंने अब तक पढ़ाया नहीं है, लेकिन मेंशन बहुत बार कर दिया है कि इक्यानवे बानवे आते आते भारत की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से उदारवादी हो गई, भारत की अर्थव्यवस्था को पूरी तरह से खोलने की प्रक्रिया शुरू हो गई, भारत में उदारवाद आना शुरू हो गया, जिसको हम भारत में आर्थिक सुधार का जमाना कहते हैं, जब पीवी नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री थे और डॉक्टर मनमोहन सिंह भारत के वित्त मंत्री थे। तो ये राव और सिंह की टीम ने भारत की अर्थव्यवस्था का उदारीकरण किया। अब सोचने की, और ये भारत की अर्थव्यवस्था का एकदम 180 डिग्री टर्न था कि भारत की अर्थव्यवस्था जिस तरह से चलती थी उससे लगभग अपनी धुरी पर पूरी तरह घूम गई। तो अब प्रश्न ये आता है कि यार जब ये अर्थव्यवस्था में परिवर्तन हुआ होगा इक्यानवे बानवे में, तब क्या हमारे जो प्लान चल रहे थे, जिस प्रकार का नियोजन हम कर रहे थे, क्या उनमें बहुत ज्यादा बदलाव हुआ होगा? तो इसको लेके अनेकों शंकाएं लोगों के दिमाग में थी कि यार जब ये होगा तो क्या होगा। अब तक सरकारें कहती थी कि हमको रोजगार देना है, ठीक है, लोगों को लगता था आप सरकारें कहेंगी रोजगार रोजगार, हम सैलरी वाली नौकरी, वेतन वाली नौकरी नहीं देंगे, आप लोग सब अपना अपना काम ढूंढो भाई।
अब सरकार कुछ नहीं करेगी, आप सब निजी हो, आप अपना अपना करो, अपना अपना रोजगार काम धंधा खुद ढूंढो, हमारे ऊपर से जिम्मेदारी अब हट गई। ये सारी शंकाएं थी, याद रखिएगा, ये सारी शंकाएं थी। सरकार पीछे हट रही है, निजी क्षेत्र प्रमुख है, और अब सामाजिक उद्देश्य जो हैं आपके वो गौण हो जाएंगे, वो उपेक्षित हो जाएंगे। जो आपके सामाजिक उद्देश्य थे कि आपको सामाजिक समानता लानी है, धन का वितरण सही करना है, सामाजिक कुरीतियां हटानी है, गरीबी हटानी है, ये लक्ष्य आपके रहेंगे ही नहीं, क्योंकि अब सरकार तो पीछे जा रही है ना, सरकार तो हट रही है। सरकार कह रही है भाई हम तो कुछ नहीं करेंगे, अब निजी क्षेत्र करेगा। तो अगर निजी क्षेत्र करेगा तो निजी क्षेत्र की प्राथमिकता सामाजिक कार्य थोड़े ना होगा यार, है कि नहीं? ये तो लॉजिकल बात है ना कि निजी क्षेत्र की प्राथमिकता क्या होगा? लाभ, अच्छा व्यापार। निजी क्षेत्र की प्राथमिकता सामाजिक काम कब से होने लग गया? तो वो तो नहीं होगा। तो एक ये शक था, और यह था कि अब तक हमने जितना नियोजन किया है वो सारा नियोजन बदल जाएगा। अब तक हमने जो भी एसेट बनाए हैं, जो भी संसाधनों का निर्माण किया है अपने अब तक के नियोजन में, यानी कि 1950 से लेके 1990 तक, इन चार दशकों में हमने जो भी संसाधन विकसित किए हैं वो सब बदल जाएंगे, उन सब की प्रक्रियाएं बदल जाएंगी और कुछ भी पहले जैसा नहीं रहेगा। और एक शक ये था कि अब ये नया उपनिवेशवाद है, नव उपनिवेशवाद क्या था? जब पूरी दुनिया दरअसल अमेरिका के इशारों पर नाचती थी। याद है शुरुआत में ही पढ़ाया था आपको बहुत पहले, वॉशिंगटन सहमति। इसीलिए बोलता हूं पुराने लेक्चर हमेशा काम आते हैं। वॉशिंगटन सहमति में आपको क्या बताया था कि ये दरअसल अमेरिका का अपना उपनिवेशवाद जो है, अपना दबदबा आगे बढ़ाने का एक तरीका भी था। यह आपको पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था? तो एक संशय यह भी था कि क्योंकि अब भारत भी पूरी तरह से वॉशिंगटन सहमति के साथ हो जाएगा तो भारतीय अर्थव्यवस्था पूरी तरह से इस नव उपनिवेशवाद के चुंगल में फंस जाएगी, इसके चंगुल में आ जाएगी और अब हमारे पास अपनी स्वतंत्र जो अर्थव्यवस्था थी वो नहीं बचेगी। ये सारी शंकाएं थीं, लेकिन ये शंकाएं उतनी सशक्त रही नहीं। समय के साथ हमने देखा कि इन शंकाओं का निराकरण जो है वो आसानी से हो गया। अब इसकी वास्तविकता हमको क्या पता चली? इसकी वास्तविकता हमको यह पता चली कि निजी आर्थिक विकास के लिए निजी सहभागिता पर निर्भरता तो बढ़ेगी, लेकिन मूल उद्देश्य वही रहेंगे कि निश्चित तौर पर आर्थिक सहभागिता जो है, आर्थिक विकास के लिए आप ज्यादा निजी क्षेत्र का प्रयोग करोगे, ज्यादा ऐसे काम होंगे जो निजी क्षेत्र करेंगे, लेकिन निजी क्षेत्रों को लाने के पीछे भी आपके लक्ष्य वही हैं। आप क्या चाहते हो? ज्यादा आर्थिक विकास चाहते हो। आप क्या चाहते हो? लोगों के जीवन स्तर में सुधार चाहते हो। आप क्या चाहते हो? गरीबी कम हो, ये आप चाहते हो। ये आपके लक्ष्य अब भी वही हैं। आप क्या कर रहे हो? आप ये नहीं कह रहे कि सरकार जा रही है अब से निजी क्षेत्र को जो करना है वो करेगा, नहीं, आप उन्हीं लक्ष्यों की प्राप्ति में निजी क्षेत्र को सहभागी बना रहे हो कि अब खाली हम नहीं करेंगे, निजी क्षेत्र भी करेगा, और लेकिन लक्ष्य जो है वो निजी क्षेत्र के भी यही हैं।
इस तरह के ही लक्ष्य हैं निजी क्षेत्र के भी, उसके भी लक्ष्य कुछ नहीं है। तो सरकार जो है वो निजी क्षेत्र को एक सहभागी की तरह प्रयोग कर रही है, न कि यह कह रही है कि निजी क्षेत्र हमको रिप्लेस कर रहा है। ऐसा नहीं था, निजी क्षेत्र एक सहभागी था, इस बात को समझिए, ठीक है। नियोजन ज्यादा प्रतीकात्मक होगा कि अब तक क्या था, सरकार सब कुछ नियंत्रित करती थी, तो नियोजन ज्यादा सशक्त था, यानी कि नियोजन जो सरकार कहती थी वही होता था। अब सरकार निर्देश देगी, आदेशात्मक से हम निर्देशात्मक की ओर जाएंगे कि अब सरकार निर्देश देगी कि भाई हमको ये सारी चीजें अचीव करनी है और उसके लिए हम एक रणनीतिक तौर पर निर्णय लेंगे कि कहां कहां पर निजी क्षेत्र को आना है, कहां कहां पर निजी क्षेत्र को नहीं आना। ये हमारे रणनीतिक निर्णय होंगे जिनको हम अपने हिसाब से अपनी आवश्यकताओं के अनुसार लेंगे। तो नियोजन ज्यादा प्रतीकात्मक होगा। और देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे में यह बदलाव आया, जैसा मैंने आपको बताया उन्नीस सौ इक्यानवे में बदलाव आने शुरू हुए। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे से सतानवे तक आठवीं पंचवर्षीय योजना आई और उन्नीस सौ सतानवे से दो हज़ार दो तक नौवीं पंचवर्षीय योजना आई। इन योजनाओं में बार बार स्पष्ट किया गया। तो इन योजनाओं ने यह कोशिश की कि लोगों के दिमाग में जो डर है, जो संशय है कि भाई ये नई आर्थिक व्यवस्था कैसे काम करेगी, इसको स्पष्ट किया जाए कि हमने कोई नई खोज नहीं की है, कि ऐसा नहीं हुआ कि हमारी आर्थिक नीति कोई नई हो गई, जैसी पहले थी उससे एकदम बदल गई, कुछ हमने नया आविष्कार कर दिया है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस हमने नियोजन के उपकरण बदले हैं, कि हमने नियोजन के उपकरण बदले हैं। नियोजन हम अब भी वैसे ही करेंगे, नियोजन वही रहेगा, हमारे लक्ष्य वही रहेंगे, बस उपकरण जो है अब राज्य की जगह निजी क्षेत्र हो जाएगा। बहुत जगहों पर अब राज्य नियोजन हम वैसे ही करेंगे, हर क्षेत्र के लिए हम प्लान बनाएंगे, कार्यक्रम बनाएंगे, उनमें भागीदारी अब निजी क्षेत्र की भी बढ़ेगी। यह स्पष्ट हुआ। तो निजी क्षेत्र जो है वो सरकार को सरकार को बदल नहीं रहा था, निजी क्षेत्र सरकार के साथ सहभागी बनने का प्रयास कर रहा था। आर्थिक सुधारों की यह मंशा बहुत ही स्पष्ट तौर पर यह बताई गई, ठीक है। और देखिए राष्ट्रीय आम सहमति बनी इस बात पर, इस बात को समझिए। देखिए उन्नीस सौ बानवे से सतानवे तक, तो चलिए बानवे से छियानवे तक कांग्रेस की सरकार थी, नरसिम्हा राव साहब की सरकार थी। छियानवे, देखिए देश की राजनीति को भी समझिए आप, उन्नीस सौ बानवे से सतानवे की अगर मैं बात कर रहा हूं तो बानवे से सतानवे की जो कालखंड है, उन्नीस सौ इक्यानवे से छियानवे तक देश में राव साहब की सरकार थी जो ये सुधार लाई। फिर छियानवे से लेके सतानवे और अट्ठानवे, ठीक है, छियानवे से सतानवे, सतानवे से अट्ठानवे, छियानवे में तीन तेरह दिन के लिए वाजपेयी साहब की सरकार आई थी, तो उसको मैं काउंट नहीं करता क्योंकि वो तेरह दिन की थी। उसके बाद देवेगौड़ा साहब प्रधानमंत्री बने।
ठीक है, और देवेगौड़ा के बाद गुजराल साहब प्रधानमंत्री बने अट्ठानवे के आसपास, ठीक है, ये रहे। फिर 1999, 98 से लेकर 2004 तक भारत में वाजपेयी सरकार रही। 1998 से 99 तक वो एक बार प्रधानमंत्री रहे, फिर उनकी सरकार लोकसभा में विश्वास मत हार गई एक वोट से, और 99 में वो एक बार दोबारा चुनाव जीते और 5 साल फिर प्रधानमंत्री रहे 2004, जबकि जब भारत जब भारत में भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार गई। ठीक है, तो आप ये देखिए, आठवीं जो जो योजना थी उन्नीस सौ बानवे से सत्तानवे, तो उसने दो प्रधानमंत्री देखे, नरसिम्हा राव और देवेगौड़ा। ठीक है, दोनों ने नीति में परिवर्तन नहीं किया। अगली जो योजना थी, नौवीं योजना, ये इसके शुरू होते होते भारतीय जनता पार्टी भारत में बहुत बड़ी पार्टी बन चुकी थी। लोकसभा में सबसे बड़ी पार्टी थी, सबसे बड़ा विपक्षी दल था, काफी उसका दबदबा था देश में। उसके बाद भी ये एकदम स्पष्ट था कि उन्होंने योजना में किसी प्रकार की अड़चन नहीं लाई, जबकि प्रारंभ में जब ये जब ये परिवर्तन होने शुरू हुए थे तो भारतीय जनता पार्टी ने इसका मुखर विरोध किया था। लेकिन अब जब योजना को लेकर बात होनी शुरू हुई तो भारतीय जनता पार्टी ने इसका कोई विरोध नहीं किया। और जब 1998 आते आते भारतीय जनता पार्टी का अपना प्रधानमंत्री भी बन गया, उनकी अपनी सरकार बन गई अटल बिहारी वाजपेयी जी के नेतृत्व में, तो आप समझिए कि राष्ट्रीय आम सहमति इतनी ज्यादा थी कि पिछली सरकार ने एक घोर कांग्रेसी केसी पंत को, एक कांग्रेसी नेता, विचारक, इंटेलेक्चुअल थे केसी पंत, इनको योजना आयोग का उपाध्यक्ष बना रखा था। वाजपेयी और योजना आयोग का उपाध्यक्ष आप पॉलिटी अब तो खैर नहीं पढ़ेंगे क्योंकि ये बॉडी ही खत्म हो गई है। योजना आयोग के उपा ये बहुत ही एक तो बहुत शक्तिशाली व्यक्ति होता था। देश में किस राज्य को कितना पैसा मिलेगा इसमें योजना आयोग के उपाध्यक्ष के पास अकूत शक्ति होती थी, ठीक है, और ये प्रधानमंत्री के साथ सीधे सीधे जुड़ा होता था। योजना आयोग के अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री होते थे, उपाध्यक्ष ये एक व्यक्ति होता था। तो उपाध्यक्ष सामान्यतः क्या होता था, एक परंपरा थी कि जैसे ही सरकार बदलती थी, कोई प्रधानमंत्री जाता था तो योजना आयोग का उपाध्यक्ष त्यागपत्र दे दिया करता था ताकि नया प्रधानमंत्री अपना खुद का उपाध्यक्ष बनाए। ये एक परंपरा थी। तो केसी पंत ने भी जब गुजराल साहब की सरकार गई, अपना त्यागपत्र वाजपेयी को भेजा कि भाई ये मेरा त्यागपत्र है, आप अपना बना लीजिएगा उपाध्यक्ष जिसको आपको बनाना है। वाजपेयी सरकार ने योजना की प्रक्रिया में एक सततता को बनाए रखने के लिए केसी पंत का त्यागपत्र स्वीकार नहीं किया और अपना योजना आयोग का उपाध्यक्ष नहीं बनाया, और केसी पंत को पूरे टाइम 2004 तक योजना आयोग का उपाध्यक्ष बना के रखा।
तो योजना को लेकर ये जो एक राष्ट्रीय स्वीकार्यता थी, ये देश में किस तरह से आई उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद, इसको भी आप समझिए कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ये महा ये महाशय थे केसी पंत, ये योजना आयोग के उपाध्यक्ष रहे वाजपेयी के पूरे कार्यकाल में, जबकि ये कांग्रेस के नेता थे और इनकी नियुक्ति जो थी वो गुजराल साहब के कार्यकाल में हुई थी, लेकिन तब भी भारतीय जनता पार्टी ने, अटल बिहारी वाजपेयी ने इनको पद से नहीं हटाया। ठीक है, तो ये हो गई योजना की वास्तविकता उन्नीस सौ इक्यानवे के परिप्रेक्ष्य में, इसकी स्वीकार्यता के परिप्रेक्ष्य में। चलिए, योजना के प्रमुख उद्देश्य जो हैं, अगर मैं आपसे कहूं कि भाई योजना के प्रमुख उद्देश्यों को लेकर आम सहमति क्या है, ऐसे कौन से योजना के उद्देश्य हैं जिन पर हम निश्चित तौर पे अभी तक की इस चर्चा के बाद हम हंड्रेड परसेंट सहमत हो सकते हैं कि यार ये तो उद्देश्य हैं ही। तो ये कुछ छह उद्देश्य हैं, छहों पर हम छोटी छोटी सी चर्चा करेंगे एक एक दो दो मिनट की। तो आर्थिक वृद्धि चाहिए ही चाहिए, गरीबी उन्मूलन, रोजगार का सृजन, आर्थिक असमानता पर नियंत्रण, आत्मनिर्भरता महत्वपूर्ण है आजकल ये, और आधुनिकीकरण। ठीक है, ये छह उद्देश्य जो हैं योजना के, इनको हम आम सहमति वाले उद्देश्य कह सकते हैं कि आप योजना के किसी भी परिप्रेक्ष्य से, से आप बिलोंग करते हो। हो सकता है कि आप योजना को लेकर एक वामपंथी हो, हो सकता है आप योजना को लेकर एकदम पूंजीवादी विचारधारा रखते हो, आप जो भी विचारधारा रखेंगे इन छह उद्देश्यों को लेकर तो आप भी कहेंगे कि हाँ यार ये तो आम सहमति वाले उद्देश्य हैं, इनमें तो ऐसा कोई परिवर्तन नहीं है, सभी इस बात को मानेंगे ही। तो एक एक करके जल्दी से इनकी चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहला है आर्थिक वृद्धि। तो इसमें तो मेरे ख्याल से कोई संशय किसी को होना ही नहीं चाहिए कि आर्थिक वृद्धि बहुत महत्वपूर्ण है। जैसा कि पहली पंचवर्षीय योजना में कहा गया था कि हमको आर्थिक उत्पादन का भी विकास करना है और वितरण का भी विकास करना है। आप समझ रहे हैं ना इस बात को? मतलब जो मैंने आपको याद है बहुत पहले आपको एग्जाम्पल दिए थे कि यार जब तक आपकी आय एक न्यूनतम स्तर तक नहीं पहुंच जाती तब तक बाकी सारी चीजों से आपके जीवन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं फिर एक बार थोड़ा सा एग्जाम्पल दोहरा देता हूं। मान लीजिए आपके परिवार की के खर्च के लिए आपको जो लगता है कि भाई खान पान, शिक्षा विक्षा वगैरह सब मिला के आपके परिवार की आवश्यकता है पच्चीस हजार रुपए महीना। मान लीजिए आपके परिवार को चलने के लिए ठीक प्रकार से पच्चीस हजार रुपए महीना की आवश्यकता है, ठीक है। तो जब तक आप पच्चीस हजार रुपए महीना कमाना शुरू नहीं कर दोगे, कुछ भी हो जाए आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ, आपका जीवन स्तर अच्छा नहीं हो सकता। अब आप जब पच्चीस हजार क्रॉस कर जाओगे, मान लो अब आप अट्ठाईस हजार रुपए कमाने लगे हो महीने के, तो अब क्या है, आपकी आवश्यकताएं पूरी हो रही हैं। उसके बाद आप सोच सकते हो कि यार मैं किस तरह की नौकरी करूं जहां से मेरे को मानसिक शांति भी मिले, जहां पे मेरे को परिवार के साथ गुजारने के लिए समय भी मिले। ये सारे विचार कब आते हैं? जब आप अपनी न्यूनतम जो आपकी आवश्यकता है उससे ज्यादा कमाने लगते हो। अगर आप उससे कम कमाते हो तो फिर आपके दिमाग में ये विचार नहीं आएंगे। ये फैक्ट है, मैं आपको अभी बता रहा हूं। तो आपके दिमाग में ये विचार कभी नहीं आएंगे। मतलब आप अपने जीवन पे लगा के देख लो ना यार कि अगर आप गरीबी में रहते हो तो आपको मतलब कभी ये विचार नहीं आएंगे कि यार मैं आराम और कैसे करूं, जीवन में खुश और कैसे रहूं। आपको ये विचार आएगा पैसे और कैसे कमाने हैं, बस। ठीक है, तो वैसा ही देश के साथ है कि भाई देश में आपको आर्थिक वृद्धि तो बनाकर रखनी ही होगी। और देखिए देशों के साथ चुनौती क्या होती है, देशों की आबादी बढ़ती है, आबादी के साथ देशों में जनता के रहन सहन का स्तर भी धीरे धीरे ऊपर जाता है। तो आपको न सिर्फ न सिर्फ आपको वृद्धि चाहिए, लेकिन आपको स्थिर वृद्धि चाहिए। यानी कि वृद्धि आपका ऐसा नहीं है कि एक बार हमने पच्चीस हजार क्रॉस कर लिया अब तो हम सेट हो गए। आप अपनी फैमिली का भी देखो ना, आज आपकी फैमिली की रिक्वायरमेंट पच्चीस हजार है, अगले साल भी पच्चीस ही रहने वाली है क्या? अगले साल हो सकता है आपका कोई छोटा भाई बहन कॉलेज जाने लगे, उसकी फीस का खर्चा बढ़ जाए, तो हो सकता है अगले साल ये बढ़ के बत्तीस हजार हो जाए। तो आपको आपकी आय में एक स्थिर वृद्धि चाहिए कि नहीं चाहिए? कि आय जो है आपकी एक न्यूनतम से ऊपर हो जाए वो काफी नहीं है, उसमें एक स्थिर वृद्धि भी होते रहनी चाहिए। और ये जो है ये सर्वोच्च लक्ष्य रहा है हमेशा। इनफैक्ट विश्व में कोई ऐसा प्लान नहीं बना किसी भी देश का, कोई ऐसा नियोजन नहीं हुआ जिसमें आर्थिक वृद्धि सर्वोच्च लक्ष्य नहीं था, ऐसा कभी नहीं हुआ है। ठीक है, और ये सदा था और सदा रहेगा। मतलब कोई भी, हम किसी भी स्टेज पे पहुंच जाएं, एक अच्छी वृद्धि दर जो है उसको नित, इसको नितांत एक सतत रूप से बनाकर रखना, ये हम सबके सामने एक चुनौती है। अब जैसे अमेरिका जैसा देश है जहां पर मुद्रास्फीति अपेक्षाकृत कम होती है, वहां पर भी वो पॉइंट फाइव एक प्रतिशत की जो जो की जो एक विकास दर है उसको सतत तौर पर बनाए रखना अमेरिका में भी नियोजन का एक बहुत बड़ा चैलेंज है, एक बहुत बड़ा हिस्सा है। ये उनका भी प्राथमिक लक्ष्य होता ही है। तो आपका प्राथमिक लक्ष्य जो है वो आर्थिक वृद्धि की एक सतत दर को पाना रहेगा, ये तो निश्चित है, मतलब इसमें कोई संशय कोई संदेह नहीं होना चाहिए। चलिए अगले पे आते हैं, गरीबी उन्मूलन। मतलब इसको लेके तो यार मैं बात भी करने की जरूरत है क्या, हमेशा आम सहमति रही है। आप गांधीवादी ले लो, मार्क्सवादी ले लो, पूंजीवादी ले लो, कोई भी व्यक्ति ले लो, बीजे अभी वर्तमान राजनीति में आप बीजेपी, कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, तेलुगु देशम, आप कोई भी पार्टी ले लो, बहुजन समाज पार्टी, गुजरात विकास पार्टी, महाराष्ट्र गोमांतक पार्टी, शिवसेना, कोई सी भी पार्टी ले लो आप, कोई भी पार्टी ये कहेगी कि हम गरीबी हटाना नहीं चाहते क्या?
कोई नहीं कहेगा। मतलब ये तो इतना आम सी बात है, तो इस पर तो हमेशा से देश में, समाज में आम सहमति रही है कि यार गरीबी हमको हटानी ही है, और इसको लक्षित करके देश की हर सरकार ने कार्यक्रम चलाए हैं। भारत में ऐसी सरकार ही नहीं हुई आज तक जिसने गरीबी को हटाने के लिए टारगेटेड कार्यक्रम ना चलाए हों। इंदिरा गांधी गरीबी हटाओ के नारे पर चुनाव जीती थी, ठीक है, तो आप समझिए अच्छे दिन के नारे पर नरेंद्र मोदी चुनाव जीते थे। अच्छे दिनों का सबसे बड़ा अंश क्या था? गरीबी नहीं रहेगी ना, यही था ना अंश। बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। महंगाई का प्रभाव किस पे पड़ता है? गरीबों पर पड़ता है। तो गरीबी को हटाने को लेकर देश की सरकारों ने इसको हमेशा राजनीतिक मुद्दा बनाया है और इसको लेकर हमेशा कार्यक्रम चलाए हैं। देश की ऐसी कोई सरकार नहीं है, किसी भी सरकार की आप बात कर लीजिए, गरीबी को हटाने के लिए उन्होंने एकदम लक्षित कार्यक्रम चलाए हैं। तो देश के नियोजन का हमेशा बहुत ही स्पष्ट हिस्सा रहा है गरीबी को हटाना। इस पर मतलब क्या चर्चा करें, ये तो बहुत ही ऑब्वियस है, मेरे ख्याल से आप सभी इस पर सहमति हैं, इसमें तो क्या ही बात करनी है। रोजगार सृजन, ये भी मतलब बहुत ऑब्वियस है। हम जानते हैं कि रोजगार जो है वो कितना ज्यादा आवश्यक है और वर्तमान में आज के समय में भी भारत के युवा के सामने एक बहुत बड़ी समस्या रोजगार की है। और देखिए, आपका अगर उद्देश्य गरीबी उन्मूलन का है तो गरीबी उन्मूलन का भी सबसे बड़ा यंत्र दरअसल रोजगार पैदा करना होता है। आप गरीबी का उन्मूलन और कैसे करोगे? आप लोगों को काम दो ना यार, लोग काम करेंगे, काम करके लोग पैसे कमाएंगे। मतलब पुराने जमाने में ना कहते हैं लखनऊ में एक राजा हुआ करते थे, लखनऊ में एक नवाब होते थे आसफुद्दौला, जिन्होंने इमाम बाड़ा बनवाया है। आप में से कई लोग उत्तर प्रदेश के होंगे, लखनऊ के आसपास के होंगे, तो आप में से बहुत लोगों ने देखा होगा इमाम बाड़ा एक बड़ी शाही बिल्डिंग है, एक, एक बहुत शानदार एक हेरिटेज भवन है उत्तर प्रदेश में। तो इमाम बाड़ा आसफुद्दौला ने बनाया और उसके बारे में कहानी है। अब ये मुझे नहीं पता कि ये ऐतिहासिक तौर पे तथ्यपरक है कि नहीं है, लेकिन ये कहानी सुनाते हैं। जो आप जाते हैं ना इमाम बाड़ा देखने तो गाइड होते हैं, गाइड आपको बड़ी मनोरंजक कहानियां सुनाते हैं, तो गाइड लोग ये कहानी सुनाते हैं, मतलब मेरे को भी गाइडों ने ही सुनाई है। तो ये कहा जाता है कि इमाम बाड़ा वहां के नवाब ने तब बनवाया जब राज्य में सूखा पड़ा हुआ था। राज्य में सूखा पड़ा हुआ था और किसी के पास खाने के लिए कुछ नहीं था। अब राज्य को लोगों को आर्थिक मदद देनी थी, तो देखिए राज्य करना क्या चाहता था? गरीबी उन्मूलन। उस समय लोगों के पास खाना खरीदने के पैसे नहीं थे, तो गरीबी उन्मूलन, तो गरीब थे वो लोग। गरीबी उन्मूलन के लिए आसफुद्दौला ने क्या किया, सबको बोला कि भाई मैं बहुत बड़ा एक भवन बनवा रहा हूं, आओ सब लोग उसमें मजदूरी करो। सबको मजदूरी करवाते थे और बोले जो बन जाएगा बन जाएगा। यहां तक कहा जाता था कि वो बनवाते रहते थे और लोगों को मुद्राएं देते रहते थे ताकि लोग खरीद पाएं। एक अर्थशास्त्री का एक बार मैं एक ऐसे पढ़ रहा था, वो अर्थशास्त्री ने यह भी कहा कि इफ देयर इज अनएम्प्लॉयमेंट, अगर बेरोजगारी है तो government should dig the holes and then fill them. तो सरकार को लोगों से गड्ढे खुदवाने चाहिए और फिर उन्हीं गड्ढों को भरवा देना चाहिए।
लेकिन सरकार को यह सुनिश्चित करना बहुत जरूरी है कि सबके पास रोजगार हो, क्योंकि आपके यहां जो रोजगार से गरीबी उन्मूलन का सबसे बड़ा यंत्र होता है। यह स्पष्ट है कि नहीं? तो आसफुद्दौला के बारे में एक कहा भी जाता है कि जिसको न दे मौला उसको दे आसफुद्दौला। तो अब पता नहीं ये सच है कि नहीं, जो आपके इतिहास के शिक्षक हैं जो आपको मध्यकालीन इतिहास पढ़ाएंगे वो शायद ज्यादा बेहतर बता पाएं कि ये बात सही थी या नहीं थी। लेकिन गरीबी उन्मूलन में सबसे बड़ा यंत्र रोजगार का सृजन रहा है। आप रोजगार पैदा करोगे तो गरीबी जो है वो अपने आप कम होगी। सभी सरकारों ने इसके लिए भी योजनाएं चलाई हैं, ये हमको पता ही है, ठीक है। और वेतन वाले रोजगारों से लेके स्वरोजगार तक सभी सम्मिलित हैं कि अनेकों सरकारों ने, अब जैसे वेतन वाले रोजगारों के लिए अनेकों प्रकार के संयंत्र बनाए गए, अनेकों प्रकार की सरकारियां भर्ती की गई, सरकारी भर्तियां की गई। और रोजगार सृजन में एक और बिंदु जो होता है कि इसके तहत सरकार अक्सर सामाजिक न्याय करने का भी प्रयास करती है। आपको मैंने पहले भी बताया है ये आरक्षण इत्यादि के माध्यम से, ठीक है। आरक्षण, अगर सरकार रोजगार का सृजन कर रही है तो जो जो समाज के सबसे दबे कुचले वर्ग हैं उनको आरक्षण देकर सरकार सामाजिक न्याय भी सुनिश्चित करती है, ठीक है। तो आप भले ही वेतन वाले रोजगार कर रहे हो या वो क्रिएट कर रहे हो, वो पैदा कर रहे हो, या फिर आप स्वरोजगार, जैसे अभी मुद्रा योजना चली है, आप अगर स्वरोजगार करना चाहते हैं तो आपको ऋण मिल जाता है, उसके लिए आसानी से छोटा सा ऋण एक मिल जाता है। तो ये क्या है, स्वरोजगार को बढ़ावा देना है। लेकिन आपके गरीबी उन्मूलन के लिए रोजगार सृजन एक बहुत महत्वपूर्ण साधन है, ठीक है। आगे बढ़ें। आर्थिक असमानता पर नियंत्रण, यह भी मेरे ख्याल से बहुत ही आसान सा बिंदु है। भारत में गैर समानता एकदम स्पष्ट है, यह आज भी है। और यहां पर तो हम 1950 के दशक की बात कर रहे हैं कि आर्थिक हो गई, सामाजिक हो गई, लैंगिक हो गई, जातीय हो गई, क्षेत्रवार हो गई, नस्लीय हो गई, इस प्रकार की सारी असमानताएं भारत में पाई जाती थी। इसमें कोई शको शुबा, किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। तो अब इसमें क्या है, आर्थिक नियोजन को एक यंत्र के रूप में स्वीकार किया गया कि भारत में जब भी कभी असमानताएं होंगी तो फिर उनको खत्म करने के लिए हमको नियोजन करना पड़ेगा। तो हम नियोजन इस तरीके से करेंगे कि वो आर्थिक असमानताओं पर सीधा हमला कर पाए, वो आर्थिक असमानताओं का निपटारा कर पाए, ये सुनिश्चित कर पाए कि जहां जहां नियोजन हो रहा है वहां वहां आर्थिक असमानता जितनी थी उससे कम हो। आप समझ रहे हैं? जैसे एक आर्थिक असमानता को लेकर एक बड़ा ग्राफिक आता था, मैं वो पूरा ग्राफिक अभी नहीं दिखाऊंगा, मैं आपको कुछ और चीज बताऊंगा। तो मतलब जैसे मान लीजिए ये एक दीवार है, ये ग्राफिक आता था ना, ये एक दीवार है, यहां पर एक बच्चा है, जो इस दीवार के उस तरफ क्रिकेट मैच चल रहा है, तो एक बच्चा है जो मैच देखना चाहता है और ये दूसरा बच्चा है जो मैच देखना चाहता है। तो निश्चित तौर पे ये वाला बच्चा लंबा है, ये दीवार के उस पार देख पाएगा, ये नहीं देख पाएगा। तो आर्थिक नियोजन से आप क्या करोगे, इस व्यक्ति को अतिरिक्त संसाधन दे दोगे ताकि ये व्यक्ति भी इसके ऊपर किसी तरह से खड़ा होकर मैच देख पाए। ठीक है, तो आप आर्थिक नियोजन से इसको भी कुछ ना कुछ मदद मिलेगी। इसको आपने इतनी मदद दी तो इस व्यक्ति को इतनी मदद दी। समझ रहे हैं आप फर्क दोनों का? तो आर्थिक नियोजन से आप क्या प्रयास करोगे कि आपके यहां जो असमानता है, आप कुछ ना कुछ ऐसी संरचनात्मक चीजें करें जिनसे वो असमानता कम हो। ठीक है, अनेकों योजनाएं इसके लिए बनी, कई बार मौलिक अधिकारों से टकराव भी हुआ। ठीक है, तो डीपीएसपी जो है, राज्य के नीति निदेशक तत्व जो हैं, उनको लागू करने को लेकर कई बार ऐसा हुआ कि संविधान में जो मौलिक अधिकार दिए गए हैं, समानता के अधिकार इत्यादि, उनसे सीधा सीधा टकराव हुआ। इंदिरा गांधी जी के समय में यह मामला बहुत आगे बढ़ा, बहुत तूल पकड़ा इस मामले ने। बड़े सारे इस प्रकार के कोर्ट केस हुए। तो आप पढ़ेंगे या आप पॉलिटी में आपको जब मौलिक अधिकार और नीति निदेशक तत्वों का टकराव पढ़ाया जाएगा तो आपको ये समझाया जाएगा कि किस तरह से इस तरह का एक प्रावधान इंदिरा गांधी लाई थी कि 39 सी जो आर्टिकल है वो सारे मौलिक अधिकारों से ऊपर है, और उसमें क्या था, सरकारें जो है मौलिक अधिकारों का उल्लंघन कर सकती हैं अगर वो कोई ऐसा चीज कर रही हैं जिससे समानता आएगी। तो आपको पढ़ाया जाएगा पॉलिटी में, इसको लेकर संवैधानिक संकट भी उत्पन्न हुए। तो हर सरकार ने, चलिए वो ठीक है एक अलग ही अति थी, लेकिन उसके अलावा भी हर सरकार ने अनेकों योजनाएं इस तरह की बनाई जिससे जो आर्थिक असमानता है वो रुके। ठीक है, और आर्थिक असमानता नियोजन के कार्यक्षेत्र में आती है, सामाजिक जो है उसको राजनीतिक प्रक्रिया के लिए छोड़ा गया। जैसे हम जो आर्थिक प्लानिंग करते हैं, जो योजना आयोग के जरिए हमने इतने समय तक की, तो जो हमारा सामाजिक एक प्रकार का समानता के लिए प्रक्रम थे, जैसे आरक्षण हो गया या अन्य चीजें हो गई, वो कभी भी, या फिर लैंगिक आरक्षण हो गया, या फिर सामाजिक एक समरसता के लिए कुछ हमने स्कीम्स चलाई, ये सब चीजें, ये सारी चीजें कभी भी हमने आर्थिक नियोजन का हिस्सा इनको नहीं बनाया। तो ये योजना आयोग के कार्य क्षेत्र में नहीं आई कभी भी कि आपको आर्थिक तौर पर अनुसूचित जाति, जनजाति या महिलाओं के लिए किस प्रकार के आरक्षण करने पड़ेंगे। ये योजना आयोग के कार्य क्षेत्र के बाहर थी। इन सबको राजनैतिक कार्य क्षेत्र के लिए छोड़ा गया कि राजनीतिक दल जो हैं, संसद इत्यादि जो हैं, वो इन चीजों पर काम करेंगे। योजना आयोग केवल आर्थिक असमानता के क्षेत्र में काम करेगा। ठीक है, हालांकि आप ये कह सकते हो कि आर्थिक असमानता जो होती है वो अपने साथ अन्य सामाजिक असमानताओं को लेकर चलती है।
और सामाजिक असमानताएं जो है वो आर्थिक असमानता को साथ लेकर चलती है। जैसे गरीबी दर जो है वो अनुसूचित जाति जनजाति में ज्यादा होता है, क्योंकि उनके साथ सामाजिक असमानता है तो आर्थिक असमानता साथ में आ जाती है। अगर आप आर्थिक असमानता को ठीक करते हो तो सामाजिक असमानता अपने आप ठीक होने लगती है। और उसका विपरीत भी सत्य है कि अगर आप सामाजिक असमानता को ठीक करते हो तो आर्थिक असमानता अपने आप ठीक होने लगती है। उदाहरण के लिए एक दलित परिवार का बच्चा है जिसके माता-पिता एकदम मजदूरी करते हैं, शौचालय साफ करते हैं। मान लीजिए वो बच्चा आईएएस ऑफिसर बन गया, उसके लिए आरक्षण है, प्रावधान है आरक्षण का। वो व्यक्ति जो है, वो बच्चा जो है, उसने पढ़ाई लिखाई की, मेहनत की और वो आईएएस ऑफिसर बन गया। तो आईएएस बनने पर उसका सामाजिक विकास हुआ। सामाजिक विकास होने के साथ साथ उसका आर्थिक विकास अपने आप हो गया कि नहीं हो गया? अब उसको एक अच्छी तनख्वाह मिलेगी, उसके प्रमोशन होंगे, उसको और अच्छी तनख्वाह मिलेगी, यानी कि अब वो एक गरीबी रेखा के जैसे वहां वो नीचे था वहां से अपने आप काफी ऊपर आ गया। तो अक्सर सामाजिक और आर्थिक विकास एक साथ चलते हैं, लेकिन तब भी एक जो कार्यक्षेत्र के तौर पर योजना आयोग को सामान्यतः आर्थिक असमानता को सुलझाने का काम दिया गया है, न कि सामाजिक असमानता को दिया गया है, नहीं दिया गया था कहना चाहिए, क्योंकि 2015 के बाद योजना आयोग समाप्त हो चुका है। ठीक है, तो ये हुआ आर्थिक असमानता पे नियंत्रण की बात। अब इसके अलावा आत्मनिर्भरता, ये तो बहुत स्पष्ट है। अब आत्मनिर्भरता जो शब्द है इसके तात्पर्य हमेशा बदलते रहे। जब हमने शुरुआत की तो हम कहते थे कि हम मिश्रित अर्थव्यवस्था हैं, है ना, कि हम बाहरी देशों से, जवाहरलाल नेहरू ने क्या कहा था कि तात्पर्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को छोड़ना नहीं बल्कि साम्राज्यवाद से हमको बचना है। ये नेहरू के शब्द हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को छोड़ना, हमारी आत्मनिर्भरता का मतलब ये नहीं है कि हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को छोड़ देंगे, इसका मतलब यह है कि हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करेंगे लेकिन अपने हितों के हिसाब से करेंगे, साम्राज्यवाद से हम बचेंगे। लेकिन हमको पता है कि उसके कुछ वर्षों बाद, एक दो दशक बाद भारत की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से बंद ही हो गई। हम आर्थिक व्यापार जो है, जो हम एक तरह से व्यापार जो है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, वो लगभग ना के बराबर करने लगे। फिर धीरे धीरे नब्बे, इक्यानबे, बानवे का दशक आते आते हम इस व्यापार को बढ़ोतरी देने लगे और उसके बाद पिछले 10, 15, 20 वर्षों से यह व्यापार अपने चरम पर है। और अभी क्या हुआ, कोविड नाइनटीन के बाद दोबारा से आत्मनिर्भरता पर दोबारा से बल आया है कि हम ये नहीं कह सकते कि हम अपनी हर चीज के लिए विदेशों पर ही निर्भर हैं। तो नरेंद्र मोदी सरकार ने जो आत्मनिर्भरता का मंत्र दिया है कोविड के बीच में, उसका तात्पर्य यही है कि हम, हमको ऐसे, हमको व्यवस्था ऐसी नहीं बनानी, हमको अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को समाप्त नहीं करना है, लेकिन अगर कोई ऐसी परिस्थिति आती है तो हमको कम से कम अपने देश के अंदर उपलब्ध संसाधनों के आधार पर ऐसे, हमें ऐसी व्यवस्था तो बनानी पड़ेगी कि उतने संसाधन हमारे लिए काफी हों। ये व्यवस्था तो हमको बनानी ही पड़ेगी। तो ये आत्मनिर्भरता के बदलते हुए मतलब हैं। ठीक है।
चलिए अब और क्या बचा था हमारा आत्मनिर्भरता के बाद? आधुनिकीकरण। मेरे ख्याल से इस पर भी कुछ बात करने की जरूरत है नहीं। उत्पादन वितरण के सभी साधनों का हमको आधुनिकीकरण करना पड़ेगा, है ना। आप चीजों को खेती ले लीजिए, आप आप फसल कैसे उगाते हो, किस तरह के बीज से उगाते हो, किस तरह की खाद डालते हो, किस तरह से आप जुताई करते हो, किस तरह से आप सिंचाई करते हो, किस तरह से आप फसल की कटाई करते हो, किस तरह से आप फसल को स्टोर करते हो, ये सारी चीजों को आधुनिक करने की आवश्यकता है कि नहीं है। एक एक शब्द जो मैंने बोला है उन सबका आधुनिकीकरण हो चुका है और और आधुनिकीकरण हो सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आधुनिकीकरण होंगी। कृषि जैसे है, दूध का उत्पादन भारत में श्वेत क्रांति हुई थी, मत्स्य उत्पादन, इन सब चीजों में बहुत सारी टेक्नोलॉजी का प्रयोग हुआ, बहुत सारे जो है फंड आए, बहुत सारे प्रकार के विपणन के लिए ऋण की सुविधाएं उपलब्ध कराई गई और इनको आधुनिकीकरण में बदला गया। तो पूरी की पूरी आर्थिक सोच में परिवर्तन आया है कि अब बस ये नहीं है कि हमको जैसे तैसे अपने काम चलाने के लिए चीजें उत्पन्न करनी है, हमको अपने दिए गए स्रोतों का इष्टतम प्रयोग करना है, ठीक है। ये बहुत महत्वपूर्ण चीज हो गई है। और शिक्षा और प्रशिक्षण का भी आधुनिकीकरण करना है। अगर आप मेरी करंट अफेयर्स की क्लास करते हैं तो मैंने उसमें भी कुछ दिनों पहले ही बताया था कि भाई मानव संसाधन का विकास जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है। तो अगर आपको अपना विकास करना है, जैसे भारत में 0.8% लोग 8% से ज्यादा जीडीपी पैदा करते हैं, ये वो लोग हैं जो पढ़े लिखे हैं, उच्च शिक्षित लोग हैं। तो आपको अपने देश के लोगों की शिक्षा और उनकी कार्य कुशलता कि वो प्रशिक्षित हों, वो कहीं पर काम करें तो अच्छे से काम कर पाएं, इस पर भी आपको ध्यान देना ही पड़ेगा, इसका भी आपको आधुनिकीकरण करना ही होगा, ठीक है। ये हमें एकदम स्पष्ट है, इसमें कोई समस्या है नहीं। अब देखिए उद्देश्यों को लेके इस एक बात को समझिए कि ये उद्देश्य जो होते हैं ये सांकेतिक होते हैं। आपने देखा होगा जो भी मैंने उद्देश्य दिए उसमें कोई ऐसे ठोस उपाय नहीं थे कि अच्छा गरीबी कम करनी है तो ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे और ऐसे करेंगे, ऐसा तो कहीं नहीं था। बस ये एक सांकेतिक उद्देश्य था कि भाई सरकारों को गरीबी कम करनी चाहिए। अब उसके हजारों तरीके हो सकते हैं, ये उस समय की सरकार के विवेक पे छोड़ा गया कि वो कौन से तरीके अपनाएगी, वो कुछ भी तरीके अपना सकती है, उनके विवेक पर निर्भर करता है। तो ये जो तरीके हैं, ये जो उद्देश्य हमने जिनकी बात की, ये उद्देश्य सांकेतिक भर हैं, ठीक है। इनका विस्तारण समय के अनुसार बदला जा सकता है। अगर अलग-अलग समय पर आपको मान लीजिए कि गरीबी को सुलझाने का एक तरीका काम नहीं कर रहा तो आप दूसरा लगा सकते हैं, दूसरा काम नहीं कर रहा तो आप तीसरा लगा सकते हैं। आप कई तरीके एक साथ चालू कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि विश्व में एक नवाचार हो रहा है, एक नया प्रयोग हो रहा है, आप भी उसे कर सकते हैं। तो जो उद्देश्य है वो सांकेतिक हैं और उनको आप किस तरह से लागू करोगे, उनका अर्थ तात्पर्य आप संकुचित रखोगे या विस्तृत करोगे, ये आपके ऊपर छोड़ा गया है पूरी तरह से, ठीक है।
इसीलिए मूल उद्देश्यों में परिवर्तन नहीं हुआ है। तो हमारी अर्थव्यवस्था की संरचना में कितना भी परिवर्तन होता रहे, लेकिन उद्देश्य सांकेतिक है और बहुत ब्रॉड, बहुत बड़े उद्देश्य हैं कि गरीबी हटानी है, असमानता हटानी है। इसीलिए हमारे मूल उद्देश्य कभी नहीं बदले, उनको प्राप्त करने के तरीके जो हैं वो परिवर्तित होते जा रहे हैं। ठीक है, अब इनमें ये उद्देश्य हमने कहां कहां से लिए हैं मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। संविधान की प्रस्तावना में भी ये लिखे हैं, नीति निदेशक तत्व हैं, मौलिक अधिकार हैं, नागरिकों के जो कर्तव्य हैं, वो सारी चीजें हमारे नियोजन के उद्देश्यों में कहीं ना कहीं समाहित निश्चित तौर पर हैं। पॉलिटी में आप ये सारी चीज पढ़ेंगे, प्रस्तावना पढ़ेंगे, नीति निदेशक तत्व पढ़ेंगे, मौलिक अधिकार पढ़ेंगे और नागरिकों के कर्तव्य पढ़ेंगे। ये सारी चीजें हमारे उद्देश्यों में कहीं ना कहीं निहित होती हैं। तो ये हो गई हमारी उद्देश्यों की यात्रा कि हमारे उद्देश्य क्यों नहीं बदलते। तो ये हुआ हमारा आज का लेक्चर। आज हमने भारत में योजना के उद्देश्यों को जानने का प्रयास किया। इसमें कई सारी चीजें ऐसी थी जो बड़ी ऑब्वियस लगी होंगी, लेकिन तब भी एक, एक ठोस तरीके से इसको जानना और समझना आवश्यक था। ठीक है, तो आज के लिए आपका जो प्रश्न है वो है, भारत में नियोजन के उद्देश्य आर्थिक होने के साथ साथ सामाजिक भी हैं, चर्चा कीजिए। यार ये तो बहुत ही आसान सवाल है, ये तो मैं चाहता हूं कि हर कोई इसको लिखने का प्रयास जरूर करे कि हमारे नियोजन के मैंने आपको जो उद्देश्य बताए हैं वो सिर्फ आर्थिक नहीं है, जबकि हम बात कर रहे हैं केवल आर्थिक नियोजन की, तब भी इसके जो उद्देश्य हैं वो सिर्फ आर्थिक नहीं है, वो सामाजिक भी हैं। इसकी आपको चर्चा करनी है। बस इतना सा आपका आज का प्रश्न है, इसके आपको उत्तर के बिंदु लिखने हैं। इस क्लास की प्रेजेंटेशन जो है वो आपको मैं फिर से एक बार दोहरा दूं, atuljain UPSC गाइडेंस नाम के टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगी। ठीक है, यहां पर आप जाइए और इस क्लास के जो ये लेक्चर की जो प्रेजेंटेशन है ये मैं आपको वहां प्रोवाइड कराऊंगा। और आपको ये लेक्चर कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, खराब लग रहा है, मजा आ रहा है या नहीं आ रहा, आपको कोई डाउट इसमें आ रहे हैं तो उनको आप हमें कमेंट्स के जरिए बताइए। मैं पूरा प्रयास करूंगा कि आने वाले लेक्चर्स में मैं आपके जो डाउट्स हैं उनका समावेशन मैं निश्चित तौर पर कर पाऊं। आप में से कई लोगों ने मेरे स्वास्थ्य के बारे में पूछा है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने मेरी फिक्र की, मेरी चिंता की। स्वास्थ्य मेरा बहुत बेहतर है पहले से, पूरी तरह से अभी ठीक नहीं है, इन सब चीजों में समय लगता है, लेकिन तब भी बहुत ज्यादा बेहतर है, अब निन्यानवे प्रतिशत बेहतर है। और मैं आशा करता हूं कि शायद एक आध सप्ताह और लगेगा, उसके बाद मैं एकदम सौ प्रतिशत फिट होकर आपके साथ काम कर पाऊंगा। मेरी क्लास के साथ आज जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं शाम को चार बजे आपसे फिर मिलूंगा संपादकीय चर्चा में, और कल सुबह दस बजे आपसे मिलूंगा अर्थशास्त्र की अगली क्लास के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.